So welcome dear students to NDA maths classes by DB sir. तो बच्चों आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे Factor Theorem और इससे पहले हमने डिस्कस किया था remainder theorem, hope you remember, और उसके ऊपर बेस्ड आपका ये Factor Theorem है। ओके, इसके बाद हम इसके एक्सरसाइज में जंप करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग मच टाइम। तो इसका स्टेटमेंट क्या कहता है, if P x is a polynomial of degree equal to one और greater than one and a is any real number. तो ये बात तो हमारी रिमाइंडर थ्योरम से मैच करती है, यहाँ तक की बात है। तो रिमाइंडर थ्योरम को एक बार रिकॉल करते हैं। रिमाइंडर थ्योरम क्या कहता था? तो रिमाइंडर थ्योरम कहता था कि अगर कोई पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री वन या वन से बड़ी हो, अगर कोई पॉलिनोमियल आपके पास पी एक्स है जिसकी डिग्री वन या वन से बड़ी हो और ए कोई रियल नंबर है, जब ए की वैल्यू इस पॉलिनोमियल में रखेंगे तो उसकी वैल्यू बन जाती थी पी ए के बराबर, ठीक है। और ये जो पी ए आता था इसको हम बोलते थे रिमाइंडर, यही हमने पढ़ा था रिमाइंडर थ्योरम में, ठीक है। That means P A क्या होता है, रिमाइंडर को बोलते हैं। अगर ए कोई रियल नंबर है, अगर पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री वन या वन से बड़ी है, ए की वैल्यू इसमें रखेंगे तो जो वैल्यू आएगी उसको हम रिमाइंडर कहते हैं। ओके, तो यहाँ पे Factor Theorem कहता है कि अगर पॉलिनोमियल की डिग्री वन या वन से बड़ी है और ए कोई रियल नंबर है तो यहाँ पे दो कंडीशंस आती हैं। पहली कंडीशन कहता है कि x minus a is a factor of P x if P a equal to zero, means x minus a को क्या होना पड़ेगा, फैक्टर होना पड़ेगा पी एक्स का, कब, जब पी ए आपका ज़ीरो के बराबर हो। तो कहने का मतलब है, ये कहता है कि अगर पी ए ज़ीरो के बराबर है तो एक्स माइनस ए जो है फैक्टर होगा, ठीक है। तो इसकी कहानी किससे जुड़ी है, पी ए से। पी ए का मतलब रिमाइंडर से। अगर रिमाइंडर ज़ीरो हो गया तो एक्स माइनस ए फैक्टर हो जाएगा किसका, पी एक्स का। तो इसको फर्दर वेरीफाई करने के लिए हम डिवीजन एल्गोरिदम का यूज़ करते हैं। तो डिवीजन एल्गोरिदम क्या कहते हैं, dividend, dividend equal to divisor into quotient plus remainder. ये तो छोटी क्लास से हम पढ़ते आ रहे हैं। ओके, ये आपका डिवीजन एल्गोरिदम है। तो यहाँ पे डिविडेंड कौन है, पॉलिनोमियल हो गया जिसको डिवाइड करना है, पी एक्स हो गया आपका पॉलिनोमियल। ओके, और डिवाइजर कौन है, एक्स माइनस ए है जिससे हम डिवाइड करेंगे। ओके, और क्वोशेंट मान लेते हैं, मालूम नहीं है कुछ भी तो हम इसको क्यू एक्स मान लेते हैं, कोई पॉलिनोमियल आएगा ये भी जिसको हमने क्यू एक्स मान लिया, ठीक है। और रिमाइंडर क्या आएगा, तो जाहिर सी बात है कि रिमाइंडर जो आएगा पी ए के बराबर आएगा, ठीक है। अब देखिए कंडीशन यहाँ पे है कि अगर पी ए ज़ीरो के बराबर हो गया तो एक्स माइनस ए फैक्टर होगा पी एक्स का, ये हमने दिखाना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, पी ए की जगह पे हम लिख देते हैं अब ज़ीरो, ठीक है। पी ए आप मीन्स रिमाइंडर ज़ीरो है Q x plus P A. P A means remainder आपका ज़ीरो हो गया तो हमने ज़ीरो लिख दिया। So what we are getting here at the end, हमें ये मिला रिजल्ट कि पी एक्स जो है x minus a into Q x के बराबर है। ठीक है, अब एक चीज़ को यहाँ से देखते हैं हम। सपोज़ कीजिए हमारे पास दो नंबर हैं, सॉरी एक नंबर है टेन। ठीक है, टेन को मैंने लिख दिया टू इंटू फाइव, टेन को प्रोडक्ट के फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिया टू इंटू फाइव। टू क्या है, टू आपका टेन का फैक्टर है और फाइव भी क्या है, टेन का फैक्टर है। वैसे ही अगर मैं कोई दूसरा नंबर ट्वेंटी फोर ले लूँ और उसको दो प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख दूँ, सपोज करो एट इंटू थ्री लिख दिया, तो यहाँ से मुझे क्लियर हो जाता है कि एट जो है फैक्टर है ट्वेंटी फोर का और थ्री भी फैक्टर है ट्वेंटी फोर का। ठीक है, वैसे ही हमने पी एक्स को यहाँ पे ब्रेक करके लिखा हुआ है। पी एक्स जो बना है वो किस किस के प्रोडक्ट से बना है, पी एक्स जो है एक तो एक्स माइनस ए, बीच में आपका मल्टीप्लिकेशन का साइन है और दूसरा आपका क्यू एक्स हो गया। इन दोनों के प्रोडक्ट से, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपका पी एक्स बना है। ठीक है, तो यहाँ से क्लियर, अगर ये इन दोनों के प्रोडक्ट से बना है तो जाहिर सी बात है this implies that x minus a is a factor of P x बनेगा ही बनेगा, जाहिर सी बात है। Okay, factor of P x होगा ही होगा। और ये जो दूसरा बचा आपके पास क्यू एक्स, क्यू एक्स भी क्या होगा, फैक्टर होगा। बट हमें तो यहाँ दिखाना था कि x minus a is a factor of P x, तो हमने यहाँ पे दिखा दिया कि x minus a is a factor of P x. Okay, hope this is clear. तो आपका पहला जो कंडीशन थी Factor Theorem की वो हमने यहाँ पे क्लियर कर दी है। ओके, अब इसकी जो दूसरी कंडीशन है, दूसरी कंडीशन क्या है, इसको थोड़ा सा मिटा लेते हैं पहले। अब देखिए आप इसकी दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन क्या है, if x minus a is a factor of P x, अगर x माइनस ए फैक्टर हो गया पी एक्स का, then in that case P A को ज़ीरो के बराबर होना पड़ेगा, that means remainder zero के बराबर आएगा। ठीक है, ये तो अंडरस्टूड है वैसे भी, बट इसको प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, सपोज कीजिए मैंने क्या किया, एक एग्जांपल से मैं आपको समझा रहा हूँ। सपोज फिर से मैंने टेन को लिखा, ten equal to two into five लिखा, नंबर के माध्यम से मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो मैंने लिखा यहाँ पे पहले मैंने लिखा two is a factor, two is a factor of ten, ये तो मुझे मालूम ही है, two is a factor of ten. ठीक है, उसके बाद मैंने लिखा ten equal to two into five, तो ये लिखना उचित रहेगा। फिर मैंने कोई स्टेटमेंट बनाया three is a factor of, three is a factor of fifteen लिखा या एटीन लिख दिया, चलो ठीक है। तो हम लिख सकते हैं eighteen can be written as three into कोई नंबर आएगा, वो नंबर आपका सिक्स हो गया। ठीक है, तो three into something I am writing. तो इन द सेम मैनर यहाँ पे क्या है, x minus is a factor of P x है, तो हम लिख सकते हैं पी एक्स को लिख सकते हैं P x can be written as x minus a into some other polynomial जो इसका फैक्टर होगा, ठीक है। तो दूसरा पॉलिनोमियल मैंने मान लिया यहाँ पे, सपोज करो जी एक्स है, ये आपका दूसरा पॉलिनोमियल, मीन्स इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपका पी एक्स बन गया, ठीक है। तो जब कभी भी हमने नंबर्स के माध्यम से आपको एक्सप्लेन कर दिया कि मैंने यहाँ पे कहा three is a factor of eighteen, जब कहा तो मुझे लगा यहाँ पे कि एटीन जो है थ्री थ्री के साथ कोई दूसरा फैक्टर एटीन का लेकर के मल्टीप्लाई करके एटीन बनेगा, ठीक है। तो वैसे ही हमने यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है if x minus a is a factor of P x, तो मैंने पी एक्स को लिख दिया equal to x minus a जो इसका फैक्टर हो गया, ठीक है, इंटू इसका जो दूसरा फैक्टर हो गया जी एक्स, तो इसको फैक्टराइज फैक्टराइज फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। होप दिस इज़ क्लियर. तो यहाँ पे देखिए आप, अब कहता है कि इस कंडीशन पे पी ए की जो वैल्यू आएगी वो ज़ीरो के बराबर आएगी। अब कैसे आएगी देख लेते हैं फिर। अब तो ए एक्स की जगह पे फिर हमने ए रखा, एक्स की जगह पे ए रखा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे जो एक्स है राइट हैंड साइड में यहाँ भी हमें ए रखना पड़ेगा, तो ए माइनस ए आ जाएगा ये वाला ब्रैकेट, और दूसरा प्रोडक्ट के बाद ये बन गया आपका जी ए, ठीक है। अब देखिए पी ए आपका जो बन रहा है वो किसके बराबर आ रहा है, a minus a that is zero into G A के बराबर आ रहा है। Okay, hope this is clear. तो यहाँ से आपका जो पी ए की वैल्यू आई, पी ए की वैल्यू किसके बराबर आ गई फिर zero into some other value, तो जीरो इंटू कोई दूसरा नंबर, तो जीरो के साथ कोई मल्टीप्लाई करके जीरो ही आएगा। तो यहाँ से क्लियर हो गया कि पी ए की वैल्यू जीरो के बराबर आ रही है। Okay, hope this is clear. तो आज की इस क्लास में हमने जो डिस्कस किया है आपको शायद जो है समझ में आ चुका होगा, ठीक है। थोड़ा एग्जाम्पल्स के माध्यम से मैंने आपको समझाने की कोशिश की, अगर नहीं आती समझ में बातें तो आप आ, क्लास को दोबारा थोड़ा सा रिवाइंड करके देखिए, चीज़ें जो हैं बहुत अच्छी तरीके से मैंने कोशिश की समझाने की, फिर भी नहीं आती हैं तो you can comment me below. So I will try to make you clear in my next class. Okay, thank you for today's class.